घर में जब भी कभी रोटी बनेगी ना, हमेशा आप आटे को थोड़े से बचा के रख ही लेंगे इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, थोड़े से तेल डालना है एक बर्तन में, उसके बाद आपको सरसों के दाने डालने हैं। अच्छी तरह से पकने के बाद आपको हरी मिर्च को डाल देना है, उसके बाद आपको डाल देना है प्याज। आप घटा बढ़ा सकते हैं प्याज, आप जितना बनाना चाहते हैं उसके अनुसार ले सकते हैं। तो मैंने इसमें दो लोए के आटे का इस्तेमाल किया है, उसके अनुसार मैंने आधा प्याज कट करके डाला है और प्याज को अच्छी तरह से भून लेना है। स्वाद अनुसार नमक डालना है, हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर, ये सब तो मसाले आपको जाएंगे ही, लेकिन ख़ास एक मसाला मैं और डालने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। तो ये देखिए नॉर्मल वाले मसाले हैं, घर में मिल जाएंगे, सभी को डाल लेना है और अच्छी तरह से भून लेना है। ये देखिए मसाले को नॉर्मल वाले को अच्छे तरह से भूनने के बाद आपको एक खास मसाला डालना है जो घर में ही हमेशा आपके मिल जाएंगे, तो ये है गरम मसाला। जी हाँ दोस्तों, गरम मसाले से कोई भी रेसिपी बनाए ना थोड़े से टेस्टी हो जाते हैं, इसलिए कोशिश करें गरम मसाला डालने का और हल्का सा भून लेने का। एक बड़े साइज की मैंने आलू को अच्छी तरह से उबाल के ले लिया। ये देखिए बड़े साइज की मैंने आलू का इस्तेमाल किया है, दो लोहे हैं मेरे पास आटे के, और अच्छी तरह से ये देखिए आलू को भी हल्का सा भून ले, उसको टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया कसूरी मेथी और अच्छी तरह से मैंने पका लिया। ये देखिए अच्छी तरह से आलू सेट हो चुके हैं। स्टफिंग आप चाहे तो इसी तरह भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। उसके बाद मैंने एक कटोरी ली है, कटोरी में आपको डाल देना है दो चम्मच मैदा। जी हाँ दोस्तों, हमेशा आप क्या करते होंगे, हमेशा बेसन से ही कोई रेसिपी बनाते होंगे, लेकिन आज मैं मैदा का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसमें और भी टेस्टी और क्रंची करने के लिए मैंने थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डाल दिया है। कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप चावल के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। कलौंजी इसमें डाला है, सफ़ेद तिल डाला है, उसके बाद हरी धनिया के पत्ते डाल दिए हैं, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया और बिल्कुल गाढ़ी सी पेस्ट आपको तैयार कर लेनी है। इससे क्या हो जाएंगे, तेल भी बहुत ही कम लगेंगे। कोई भी रेसिपी बनाए तो इसमें तेल बहुत कम जाएंगे और बहुत ही क्रिस्पी बनती है, यही कारण है इसे मैंने बनाया है। उसके बाद ये देखिए लोहे मेरे पास थे तो दो से तीन आपको जितने बनाना है ना आराम से ले सकते हैं। और बड़े साइज की रोटी बेल लेनी है, तो एक रोटी मैंने अच्छी तरह से ये देखिए बिल्कुल पतले आकार में आपको बेल के तैयार मैंने कर लिया है। और इसी साइड में मैंने दो रोटियों का इस्तेमाल किया है, तो ये देखिए एक रोटी मेरी बन चुकी है, अच्छी तरह से बिल्कुल ही बड़े साइज में बनानी है। और ये देखिए दूसरी रोटी है, दूसरी रोटी को भी इसी तरह बिल्कुल ही बड़े साइज में एक आकार में दोनों को बना लेना है। अब क्या करना है, जिससे इसका जो टेस्ट है वो कई गुना बढ़ जाए, तो आपको क्या करना है, ये देखिए रोटी मैंने ली है ना, तो रोटी ये देखिए दोनों तैयार हो चुके हैं। अब क्या करना है आपको, अब चलिए मैं बताने वाली हूँ जिससे इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो घर में सभी के मिल जाएंगे आपको टोमेटो केचप। अगर टोमेटो केचप है तो टोमेटो केचप ले लीजिएगा, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और नहीं है तो आप कोई हरी वाली चटनी या फिर तीखी चटपटी स्पाइसनेस से भरी चटनी आप ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। उसके बाद ये देखिए आलू के जो स्टफिंग है मैंने उसे चारों ओर फैला फैला के लगा दिया है। बहुत ही चटकारेदार ये जो स्टफिंग बनी है ना, इसी से इसका पूरा टेस्ट बढ़ जाएगा। और जो टोमेटो केचप लगाया है ना, उससे इसका जो टेस्ट आएगा ना, खट्टा मीठा चटपटा, बहुत ही अच्छा आता है। और ये देखिए अच्छी तरह से आपको रोटी लेने हैं और साइड साइड में अगर आपको दिक्कत हो रही है तो हल्का सा पहले पानी लगा देना है, उसके बाद आपको चिपका लेनी है। देखिए चिपका के अच्छी तरह से रोटी के ऊपर रोटी आपको रख देनी है। और ये देखिए आधा काम आपका कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए मैं क्या करने वाली हूँ, एक तेज़ धारदार वाली चाकू लेनी है और ये क्या करना है आपको छोटे छोटे साइज में, ये देखिए जैसे मैं कट कर रही हूँ ना, बस इसी तरह आपको भी कट कर लेने हैं।
और हाँ, अभी तक आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दे और इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, मैं इसे शॉर्ट रेसिपी भी बना के डाल देती हूँ, अगर नहीं देखी है तो नाश्ते की एक से एक वैरायटी, मिठाई की एक से एक वैरायटी आपको मेरे चैनल में मिल जाएगी। और ये देखिए अच्छी तरह से मैंने कटिंग लगा दिए हैं और आपको जैसा बनाना है आप आराम से बना सकते हैं। ये देखिए गेहूँ के आटे से कोई विश्वास भी नहीं करेगा कि इस रेसिपी को आपने बनाया है। बहुत ही टेस्टी लगती है और बिल्कुल ही एक बाइट जैसे ही लेंगे ना, बिल्कुल तीखा चटपटा स्पाइसनेस से भरपूर होती है ये रेसिपी। और ये देखिए साइड के कॉर्नर है, मैंने उसे हटा दिया है। अब क्या करना है, आपको एक कोने को पकड़ना है और ये देखिए कोने को पकड़ के क्या करना है, एक साइड आपको कोने को देखिए जैसे मैंने लिया है ना, एक कोने को आपको पकड़ना है, एक कोने को मिलाना है, दोनों को ज्वाइंट कर दिए। अब ये हो गया। उसके बाद फिर इसे उल्टा करना है और उल्टा करने के बाद फिर से वही काम करना है, दोनों कोनों को ज्वाइंट कर देना है। ये देखिए इसी तरह आपको करना है, बहुत ही क्रिस्पी सा लेयर चढ़ जाता है। इसी तरह जितने भी है ना, बस इसी तरह आपको बना लेने हैं। एक साइड इधर से पकड़ना है, एक साइड इधर से पकड़ना है और ये देखिए तिकोने जैसे आपके तैयार हो जाएंगे। इसी तरह आपको सभी को बना लेने हैं। जितना आपको बनाना है अभी आवश्यकता है उतने अनुसार बना बना सकते हैं। और अगर अभी आपको ज़रूरत नहीं है, कम बनाना है तो थोड़ा सा आप भर के भी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर है। फ्रिज में अच्छी तरह से डब्बे में पैक कर दें और इसे आप रख सकते हैं। ये देखिए दोनों कोनों को ज्वाइंट करके बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनता है। उसके बाद ये देखिए घोल है, घोल हमारे तैयार हो चुके हैं। एक बार और चम्मच से हिला देंगे ताकि जितने भी बैठे हुए ना अच्छी तरह से सेट हो जाए। उसके बाद क्या करेंगे, यही घोल में इस रेसिपी को डालने वाले। इससे क्या हो जाएंगे, बहुत ही क्रिस्पी बनेगी, एक तो ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगी और बहुत ही कम तेल भी सोखेंगे। तो ये देखिए तेल में मैंने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और तेल में अच्छी तरह से मैंने छोड़ दिया है। ये देखिए अच्छी तरह से सीखने के बाद आपको दोनों साइड से इसे सेक लेना है। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, बिल्कुल ही क्रिस्पी क्रंची। ऐसे तो आपने कई बार पकौड़े खाए होंगे बेसन के, और भी बहुत सारी रेसिपी मैंने चैनल में देखी होगी, लेकिन अगर इस तरह की रेसिपी एक बार नहीं बनाई है ना तो एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं। और ये देखिए क्रिस्पी होने के बाद निकाल लेना है और चाय के साथ आप इसका आनंद ले सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। या फिर शाम के समय अगर नाश्ते में कुछ चटपटा खाना हो ना तो रोटी के आटे को थोड़ा सा बचा लीजिए, उसके बाद ये रेसिपी आराम से बना सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी वाली, आप इसके क्या नाम देना चाहते हैं आप बता सकते हैं। तो कैसी लगी ये रेसिपी ये हमें आप ज़रूर बताएं।